नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। पिछले महीने प्रधानमंत्री ने अपने मन की बात में ये कहा था, सितंबर का महीना गवर्नमेंट के द्वारा राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो उन्होंने आह्वान किया था, मदद मांगी थी लोगों से कि आप सरकार की मदद कीजिए ताकि हम महिलाओं के लिए और चिल्ड्रन के लिए हेल्दियर फ्यूचर इंश्योर कर सकें। प्रधानमंत्री मोदी ने यह भी कहा था, देखो Malnutrition की समस्या ऐसा नहीं कि सिर्फ गरीब लोगों में है, इवन अमीर लोगों में भी Malnutrition की समस्या देखने को मिलती है। रीज़न है अनअवेयरनेस, मतलब पता नहीं है कि क्या-क्या चीज़ें खानी चाहिए बेटर न्यूट्रिशन के लिए, क्या-क्या नहीं खानी चाहिए, कौन सी डाइट हेल्दी डाइट हो सकती है, कौन सी नहीं हो सकती है। तो अवेयरनेस एक मुख्य इशू है। इसके अलावा देखो कुछ रिपोर्ट्स या फिर इंडेक्स की बात कर लेते हैं। ग्लोबल hunger इंडेक्स 2018 की रैंकिंग में इंडिया को 103वां स्थान प्राप्त हुआ। टोटल 119 कंट्रीज को रैंकिंग दी गई और इंडिया को स्थान प्राप्त हुआ 103वां। काफ़ी खराब परफॉर्मेंस रही इंडिया की। चार पैरामीटर्स के आधार पर यह इंडेक्स जारी किया जाता है। सबसे पहले स्टंटिंग, दूसरे नंबर पे वेस्टिंग, मतलब पाँच साल से कम उम्र के कितने बच्चे ऐसे हैं जिनका वेट नहीं बढ़ पाया है हाइट के हिसाब से, यानी वेस्टिंग, और जिनकी हाइट नहीं बढ़ पाई है एज के हिसाब से, यानी स्टंटिंग। तीसरा पैरामीटर है पाँच साल की उम्र अचीव करने से पहले कितने बच्चों की डेथ हो जाती है, यानी चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट। चौथा पैरामीटर है हमारे देश में अंडर नरिश्ड पॉपुलेशन कितनी है। तो इन चार पैरामीटर्स के आधार पर यह इंडेक्स जारी किया जाता है। इंडिया की परफॉर्मेंस काफ़ी कम है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से हमारे देश में ऑलमोस्ट 14.5% जो पॉपुलेशन है, यानी ऑलमोस्ट 195 मिलियन के आसपास जो लोग हैं वो अंडर नरिश्ड हैं। और इसके अलावा 2017 की एक global burden of disease study जो है वो भी ये बोलती है कि Malnutrition हमारे देश में लीडिंग काज है डेथ का और डिसेबिलिटी का। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जब Malnutrition के बारे में आपको कुछ लिखना हो, ऐसे आ जाए या फिर जीएस पेपर टू में क्वेश्चन आ जाए, तो आप इन डेटा का इस्तेमाल कर सकते हो। ये डेटा काइंड ऑफ इंपॉर्टेंट है, वैल्यू एडिशन के लिए अच्छा है, इंट्रोडक्शन में लिखने के लिए अच्छा है।
उसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है पोषण अभियान सरकार के द्वारा चलाया हुआ है और काफ़ी अच्छा अभियान है। सरकार का लक्ष्य ये है दो परसेंट तक स्टंटिंग कम करना या फिर अलग अलग टारगेट्स हैं, वेस्टिंग कितना कम करना है हर साल में, स्टंटिंग कितना कम करना है, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट को कितना कम करना है, एनुअल बेसिस पे टारगेट्स निर्धारित कर दिए गए हैं राष्ट्रीय पोषण अभियान में। और आज का जो दिन है 16 अक्टूबर का, वो वर्ल्ड फूड डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। थीम है इस बार की our actions are our future, healthy diet for a zero hunger world. जब देखो हम हंगर की बात करते हैं तो सिर्फ फूड की बात नहीं करते, हंगर में Malnutrition भी आ जाता है, अंडर न्यूट्रिशन, ओवर न्यूट्रिशन, सब कुछ आ जाता है हंगर में। इसके बाद आर्टिकल में एक कोरिलेशन इस्टेब्लिश करने की कोशिश की जाती है बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन और local development for healthy diets के बीच। अगर हम इन तीन चीज़ों पर फोकस करते हैं तो हम हेल्दी प्लेनेट इंश्योर कर सकते हैं। कैसे, हम थोड़ा और बेहतर ढंग से समझते हैं। देखो पिछले कुछ सालों में जो हमारा फूड कंजम्पशन का पैटर्न है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है। जैसे ज्वार, बाजरा, इस प्रकार की जो ट्रेडिशनल मिलेट्स को हम खाने में कंज्यूम किया करते थे, आजकल इनका कंजम्पशन काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। जंक फूड और दूसरी तरह की चीज़ें, इवन वीट, राइस, ये काइंड ऑफ जो स्टेपल क्रॉप्स हैं इनको बहुत बड़े लेवल पे कंज्यूम किया जाने लगा है। लेकिन जो पहले ट्रेडिशनल मिलेट्स हुआ करते थे उनका तो कंजम्पशन बहुत ज़्यादा कम हो गया है, उनसे हमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन मिलता था, लेकिन उनको जब हम कंज्यूम करते नहीं हैं तो न्यूट्रिशन हमें मिल नहीं पाता। वैसे देखो आज़ादी के बाद हमारा जो फूड ग्रेन का प्रोडक्शन है वो पाँच गुना तक बढ़ चुका है, लेकिन डाइवर्सिटी कम हो गई है। कुछ ही क्रॉप्स को हम बड़े लेवल पे उगाने लगे हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले डाइवर्सिटी ज़्यादा थी, लोग अलग-अलग तरह की सब्जियां, अलग-अलग तरह के फ्रूट्स उगाते थे, मिलेट्स उगाते थे और उन्हीं को खाने में कंज्यूम भी करते थे। लेकिन आज के समय में staple crops, for example rice, wheat, इन सब पर ज़्यादा फोकस होता है। और देखो जब कुछ ही क्रॉप्स पर आप बार-बार फोकस करते हो, जिसे कहा जाता है मोनोक्रॉपिंग, और खाने में आप सेम चीज़ को बार-बार कंज्यूम करते हो तो इसे कहा जाएगा फूड मोनोटोनी। तो इससे देखो ना सिर्फ बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचता है, क्योंकि सेम तरह की फसल आप बार-बार उगा रहे हो, एग्रीकल्चर में आपने पढ़ा होगा, कुछ समय बाद इंसेक्ट्स या फिर काफ़ी तरह के जो पेस्ट होते हैं वो रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं, सोइल की जो फर्टिलिटी है वो भी कम होनी स्टार्ट हो जाती है और रिसोर्सेज भी डिग्रेड होना स्टार्ट हो जाते हैं, फॉर एग्जांपल वाटर, लैंड या फिर दूसरे जो रिसोर्सेज हैं। तो मोनोक्रॉपिंग सही नहीं है। उसी प्रकार से खाने में भी हम सेम फूड को बार-बार कंज्यूम करते हैं, वो हमारी सेहत के लिए भी सही नहीं, नहीं है। काफ़ी तरह के जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी कमी हो जाती है अगर हम ऐसा करते हैं। तो हमारी डाइट डाइवर्स होनी चाहिए।
अब आप एक इस स्लाइड को एक बार फिर से देखिए और कोरिलेशन इस्टेब्लिश कीजिए। अगर फूड प्रोडक्शन डाइवर्स होता है, ट्रेडिशनल मिलेट्स को उगाया जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा फूड सब्जियों को उगाया जाता है, तो उन्हीं को बाद में कंज्यूम किया जाएगा, तो डाइट हेल्दी होगी और बायोडाइवर्सिटी को नुकसान भी नहीं पहुंचे, पहुंचेगा। तो आप बताइए इन तीनों के बीच रिश्ता है या फिर नहीं है? है। और अगर इन तीन चीज़ों पे फोकस करते हैं तो हेल्दी प्लेनेट को हम इंश्योर कर सकते हैं। दो पॉइंट्स देखो आर्टिकल में और भी हैं। देखो जो अमीर लोग हैं वो तो अभी भी उनके पास पैसा है, वो अपनी डाइट को डाइवर्स बना सकते हैं, वो तो फ्रूट्स खरीद सकते हैं या फिर डाइट में जिन चीज़ों को होना चाहिए वो अफोर्ड कर सकते हैं। लेकिन गरीब लोगों के पास ये लग्जरी उपलब्ध नहीं होती, तो सरकार उनको इनेबल करे कि वो भी अपनी डाइट को डाइवर्स कर सकें। फॉर एग्जांपल पीडीएस सिस्टम में आप अलग-अलग तरह के आइटम्स शामिल कर सकते हो ताकि न्यूट्रिशन लेवल भी लोगों का इंप्रूव किया जा सके। दूसरी चीज़ ये है, देखो जो बड़े फार्मर्स हैं वो खास करके बड़े लेवल पे खेती करते हैं, वो मोनोक्रॉपिंग को ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं। एक छोटा किसान है, उसके दिमाग में तो बहुत सारी चीज़ें चलती हैं कि खेत में सब्जियां उगा दी जाएं, पैसा बच जाएगा, बाहर से सब्जियां नहीं खरीदनी पड़ेंगी, सीड्स मार्केट से ना खरीदने पड़े तो पिछली फसल के छोटे किसान सीड्स भी बचा के रख लेते हैं, छोटा किसान लाइव स्टॉक भी पाल लेता है। तो इन सब चीज़ों से डाइवर्सिटी इंक्रीज हो रही है। तो छोटे किसान डाइवर्सिटी को इंक्रीज करते हैं, फूड फूड प्रोडक्शन में डाइवर्सिटी लेके आते हैं। बड़े किसानों को भी ऐसा ही करना चाहिए। लास्ट में एक बात ये बोली जाती है कि एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी है कि हमें 2030 से पहले पहले जीरो hunger को अचीव करना है। अगर हमें इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने की दिशा में आगे बढ़ना है तो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पर फोकस करना ही होगा। अब देखो इस Malnutrition के इशू को हम थोड़ा ब्रॉड लेवल पे डिस्कस कर लेते हैं। अभी तक तो हमने आर्टिकल में जो पॉइंट्स थे उन पर फोकस किया, उनको हमने एक्सपेंड करके डिस्कस किया, लेकिन थोड़ा अब डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं ताकि ये पूरा टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाए। अब हम डिस्कस करते हैं ड्राइवर्स के बारे में, यानी कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स या फिर आप कह सकते हो ड्राइवर्स रिस्पॉन्सिबल हैं hunger और Malnutrition के लिए। सबसे पहला फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है Malnutrition इन यूटेरस, और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है लो स्टेटस ऑफ वुमन। देखो आज भी हमारे देश के बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर महिलाओं का स्टेटस काफ़ी ज़्यादा लो है। इन चीज़ों के बारे में आपने सुना होगा कि महिलाएं घर में सबसे बाद में खाना खाती हैं, कई बार लास्ट में खाना बचता भी नहीं है, बेटियों को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है बेटियों की अपेक्षाकृत। ये जो चीज़ें हैं देश के कई इलाकों में आज भी होती हैं। कई बार प्रॉपर रूप से एजुकेशन भी नहीं होती महिलाओं के पास। प्रेगनेंसी जब वो अडोप्ट करती हैं तो उन्हें पता होना चाहिए कि बच्चे की अच्छी हेल्थ के लिए खुद का स्वस्थ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो इस वजह से प्रेगनेंसी के दौरान भी अगर मदर्स अंडरवेट होती हैं, अगर उनमें खून की कमी होती है, तो उसका सीधा सीधा असर बच्चे पे भी पड़ता है। बच्चे का जन्म होने के बाद बच्चे का जो वेट होता है वो काफ़ी कम होता है, काफ़ी तरह के बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं और इवन अगर प्रॉब्लम गंभीर हो तो हेमरेज भी हो सकता है, मतलब नए पैदा हुए बच्चे में ब्लीडिंग भी हो सकती है। तो ये पहला फैक्टर है Malnutrition इन यूटरस। दूसरा ब्रेस्ट फीडिंग प्रैक्टिसेस, मतलब स्तनपान। अगर देखो बच्चे के जन्म के बाद ब्रेस्ट फीडिंग नहीं की जाती है, यानी मदर्स दूध नहीं पिलाती हैं उनको, तो एक प्रकार से रिस्क में आ जाते हैं वो बच्चे। 28 दिनों के अंदर अंदर या फिर एक साल के अंदर उनकी डेथ हो सकती है। आजकल ये भी देखने को मिलता है कि शहरों में जो महिलाएं हैं वो बच्चे के जन्म के तुरंत बाद 10 दिन का रेस्ट लेने के बाद या फिर 15 दिनों के बाद काम पर लौट आती हैं और ब्रेस्ट फीडिंग पे फोकस नहीं कर पाती। तो इस वजह से भी संपन्न परिवारों में भी छोटे बच्चे Malnutrition का शिकार हो जाते हैं। उसके बाद फैक्टर आता है पुअर सैनिटेशन। वैसे तो देखो स्वच्छ भारत अभियान का काफ़ी अच्छा इंपैक्ट हुआ है और डब्ल्यू एच ओ की ही रिपोर्ट भी सामने आई थी कि स्वच्छ भारत अभियान रूरल की वजह से ऑलमोस्ट 3 लाख बच्चों की जान बचाई जा सकी है। लेकिन फिर भी आज भी हमारे देश में एक बड़ा तबका ऐसा है जो सैनिटेशन पे फोकस नहीं करता है, साफ सफाई पे फोकस नहीं करता है, टॉयलेट्स का यूज़ नहीं किया जाता है नेचर स्कूल के लिए, तो उस वजह से भी काफ़ी तरह के गंभीर डिजीज़ हो जाते हैं, खास करके बच्चों में, फॉर एग्जांपल डायरिया। तो यहाँ भी ध्यान देने की आवश्यकता है। उसके बाद ट्राइबल इश्यूज। ट्राइबल देखो अलग रहते हैं, मेन स्ट्रीम से अलग होके रहते हैं। कई बार सरकार के द्वारा जो स्कीम्स चलाई जा रही हैं hunger से निपटने के लिए या फिर Malnutrition से निपटने के लिए, उन स्कीम्स का लाभ नहीं उठा पाते ट्राइबल। उनके लिए पीने की पानी की उपयुक्त व्यवस्था नहीं होती, इलिटरेसी काफ़ी ज़्यादा होती है, हेल्थ एजुकेशन पे फोकस नहीं किया जाता। इन सब वजहों से ट्राइबल्स में Malnutrition और hunger की जो समस्या है वो ज़्यादा ही गंभीर होती है। नेक्स्ट फैक्टर है चाइल्ड मैरिज। कई बार आपने देखा होगा बहुत से रीजन्स में अभी भी शादी जो है वो 18 साल से कम उम्र की एज में हो जाती है। तो सोच के देखिए, अगर कोई लड़की 18 साल से कम उम्र की एज में चाइल्ड को जन्म देगी तो एक प्रकार से जिस बच्चे का जन्म होगा खतरा ज़्यादा है कि वो बच्चा स्वस्थ नहीं होगा। तो यहाँ भी सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। उसके बाद कल्चरल प्रैक्टिसेस। कल्चरल प्रैक्टिसेस मतलब जैसे एग्जाम्पल देता हूं सिर्फ समझने के लिए, देश के कुछ रीजन्स में खास करके नॉर्थ इंडिया में नॉन वेजिटेरियन फूड को कंज्यूम करना अशुभ माना जाता है, मतलब ये उनके कल्चरल प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट है। देखो इस बात का मतलब ये कतई नहीं है कि प्रोटीन्स के लिए और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के लिए नॉन वेज फूड को कंज्यूम करना जरूरी है, या फिर वो लोग जो नॉन वेज फूड को कंज्यूम करते हैं उनके शरीर में ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं? नहीं, ये मतलब नहीं है मेरी बात का। मेरी बात का मतलब सिर्फ आपको एग्जाम्पल देना था कि कल्चरल प्रैक्टिसेस किस प्रकार से न्यूट्रिशन के स्टेटस को प्रभावित करती हैं। ट्राइबल इलाकों में कई बार न्यूट्रिशियस फूड को कंज्यूम नहीं किया जाता क्योंकि वो ट्राइबल लोगों के कल्चर के अगेंस्ट होता है, समझ गए। उसके बाद सबसे लास्ट में तो देखो सबसे कॉमन फैक्टर गरीबी। गरीबी की वजह से बहुत से लोग ऐसे हैं जो अच्छा खाना नहीं खा पाते या फिर सफिशिएंट मात्रा में खाना नहीं खा पाते, तो वो लोग भी hunger और Malnutrition का शिकार हो जाते हैं। तो सारे फैक्टर्स हमने डिस्कस कर लिए, सभी डायमेंशंस कवर कर ली। अब आगे चलते हैं। देखो ऐसा नहीं है कि सरकार की तरफ से कुछ भी नहीं किया गया है Malnutrition और hunger की समस्या से निपटने के लिए। सरकार के द्वारा पहले भी बहुत सारे स्टेप्स उठाए गए थे और अभी भी बहुत सारी स्कीम्स सरकार की चल रही हैं। जैसे बात करें तो 2008 में Prime Minister National Council on India's Nutritional Challenges establish की गई थी। उसके बाद डिटेल्ड रिपोर्ट आई थी प्लानिंग कमीशन के द्वारा 2010 में एड्रेसिंग इंडियाज न्यूट्रिशनल चैलेंजेस। अभी भी Ministry of Women and Child Development के द्वारा काफ़ी सारी स्कीम्स चलाई जा रही हैं, जैसे नेशनल न्यूट्रिशन मिशन या फिर पोषण अभियान। नीति आयोग ने हाल ही में नेशनल न्यूट्रिशन स्ट्रेटजी लॉन्च की थी ताकि हमारे देश में 100 मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स को आइसोलेट किया जा सके और वहां पे प्रॉपर इंटरवेंशन की सहायता से स्टंटिंग की समस्या को एड्रेस किया जा सके। इसके अलावा और भी सरकार ने काफ़ी सारे कदम उठाए हैं, जैसे कि reproductive maternal newborn child and adolescent health, राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम, जननी सुरक्षा योजना एंड जननी शीशा शिशु सुरक्षा कार्यक्रम, nutrition rehabilitation centres, national iron plus initiative and vitamin A supplements और सबसे लास्ट में गाइडलाइंस भी सरकार की तरफ से जारी की गई हैं कि इन्फेंट्स को और यंग चाइल्ड्स को किस प्रकार से फीड किया जाए। तो ये सारे कदम सरकार की तरफ से उठाए गए हैं, लेकिन देखो कहीं ना कहीं सर, सरकार के प्रयासों में कुछ कमी रही है या फिर इंप्लीमेंटेशन में कुछ कमी रही है। तभी तो जो अभी रिपोर्ट्स सामने आई है, for example global hunger index 2017, उसमें इंडिया की पोजीशन इतनी ज़्यादा लो है। क्या किया जा सकता है? अब क्वेश्चन ये उठता है, इतने सारे स्टेप सरकार की तरफ से उठाए गए हैं फिर भी हमारी पोजीशन इंप्रूव नहीं हुई है, तो क्या किया जाए? क्या किया जाए उसके बारे में रिकमेंडेशंस अभी हम डिस्कस करते हैं। रिकमेंडेशंस में सबसे पहला पॉइंट देखो ये है, अभी तक सरकार के द्वारा जो विभिन्न स्कीम्स और विभिन्न प्रोग्राम्स चलाए गए हैं उनको एनालाइज किया जाए अच्छे से, मतलब किस चीज ने काम किया है, किस चीज ने काम नहीं किया है, गलतियां आखिरकार कहां हुई हैं और कहां पे चीजें अच्छे से मूव की हैं। अगर उन चीजों से, उन चीजों को अच्छे से एनालाइज किया जाएगा तो बहुत सारे लेसन्स सीखने को मिलेंगे और उन लेसन्स के आधार पर न्यू मॉडल्स एक्सप्लोर किए जाएं ताकि hunger और Malnutrition को एड्रेस करने में जो स्ट्रक्चरल या फिर सिस्टमेटिक इश्यूज हैं उनको ठीक से एड्रेस किया जाए। अगर एक बार नए मॉडल्स एक्सप्लोर हो जाते हैं तो उसके बाद देखो पूरा का पूरा फोकस होना चाहिए अच्छे से इंप्लीमेंटेशन पे, और अच्छे से इंप्लीमेंटेशन हो जाता है तो फिर कोई नहीं हमें रोक सकेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो कि सेकंड गोल है उनको अचीव करने से। उसके बाद सेकंड रिकमेंडेशन है स्वच्छ भारत अभियान। गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया है स्वच्छ भारत अभियान लॉन्च करके, लेकिन सरकार इंश्योर करे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को स्वच्छ भारत अभियान की इंप्लीमेंटेशन में। अगर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होती है स्वच्छ भारत अभियान की इंप्लीमेंटेशन में तो इससे सैनिटेशन पे फोकस काफी ज्यादा बढ़ेगा, पब्लिकली ज्यादा से ज्यादा टॉयलेट्स इस्टेब्लिश किए जाएंगे। और जो हमने डिस्कस किया था कि सैनिटेशन की वजह से काफी लोग, काफी बच्चे Malnutrition या फिर hunger का शिकार हो जाते हैं, उन सब चीजों को अवॉइड किया जा सकेगा। ये दूसरी रिकमेंडेशन है। उसके बाद तीसरी रिकमेंडेशन, ऑलरेडी देखो तीन मेन प्रोग्राम्स सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, इस स्कीम के अंदर आंगनवाड़ी इस्टेब्लिश किए जाते हैं। और दूसरा मिड डे मील स्कीम्स, आपको पता है स्कूल्स में बच्चों को खाना दिया जाता है। और तीसरा public distribution system, national food security act के अंदर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम स्कीम के माध्यम से गरीब लोगों को फ्री में अनाज दिया जाता है। तो देखो ये तीन स्कीम्स, इन तीन स्कीम्स में कैपेबिलिटी भी है, एबिलिटी भी है hunger और Malnutrition को एड्रेस करने की। तो इन तीन स्कीम्स की कैपेसिटी बिल्डिंग होनी चाहिए ताकि इन तीन स्कीम्स के माध्यम से ज्यादा से ज्यादा लोगों से पहुंचा जा सके, ऐसे लोग जो अभी hunger और Malnutrition का शिकार हैं। इसके बाद चौथी रिकमेंडेशन है इस्टेब्लिश कन्वर्जेंस। देखो स्कीम्स तो आपने काफी सारी चला दी, लेकिन विभिन्न स्कीम्स के जो टारगेट्स हैं वो अलग-अलग हैं, स्ट्रेटजी अलग-अलग है। अच्छा तो ये होगा कि Malnutrition और hunger को एड्रेस करने के लिए जो विभिन्न प्रोग्राम्स या फिर स्कीम्स हैं उनके बीच कन्वर्जेंस हो, उनके बीच सिंक्रोनाइजेशन हो, उनके टारगेट्स के बीच सिंक्रोनाइजेशन हो। जैसे अभी नेशनल न्यूट्रिशन स्ट्रेटेजी का टारगेट जो है वो 2022 तक का है और पोषण अभियान का जो टारगेट है वो 3 ईयर टारगेट्स हैं, यानी हर एक साल स्टंटिंग, अंडर न्यूट्रिशन और लो बर्थ वेट को 2% कम किया जाएगा और एनीमिया को हर एक साल 3% तक कम किया जाएगा। तो टारगेट्स जो हैं उनके बीच कन्वर्जेंस होनी चाहिए। और देखो मॉनिटरिंग के लिए भी एक प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए, एक डैशबोर्ड यानी वेबसाइट की सहायता से सब कुछ पता लगाया जा सके कि किस डिस्ट्रिक्ट में कितना टारगेट था, किस स्टेट में कितना टारगेट था और कितना टारगेट अचीव किया गया है। और ये सब कुछ होना चाहिए ईयर वाइज बेसिस पे। नेक्स्ट रिकमेंडेशन है constructive role of private sector. देखो प्राइवेट सेक्टर, डेवलपमेंट एजेंसीज और सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं वो भी एक बड़ा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं Malnutrition और hunger की समस्या से निपटने में। फॉर एग्जांपल बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप्स अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत फंड्स एलोकेट कर सकते हैं किसी स्पेसिफिक जगह के लिए ताकि hunger और Malnutrition को मिटाया जा सके।
इवन देखो, सरकार कई बार क्या करती है, बड़े लेवल पे यानी टॉप टू बॉटम अप्रोच अपनाती है hunger और Malnutrition की समस्या से निपटने के लिए। लेकिन सिविल सोसाइटी और डेवलपमेंट एजेंसीज क्या कर सकती हैं, किसी स्पेसिफिक रीजन में रिसर्च करके ये बता सकती हैं कि देखो इस रीजन की न्यूट्रिशनल नीड्स जो हैं वो ये हैं, क्योंकि इस रीजन में कल्चरल प्रैक्टिसेस इस प्रकार की हैं कि इस प्रोटीन की कमी हो गई है या फिर इस प्रकार के न्यूट्रिएंट्स की कमी हो गई है। उसके बाद लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की सहायता से उन न्यूट्रिएंट्स का प्रोडक्शन हो सकता है, मतलब ऐसी चीजों का प्रोडक्शन हो सकता है जिनमें जिन जिस प्रकार के न्यूट्रिएंट्स की कमी है वो न्यूट्रिएंट्स ज्यादा होंगे जिस चीजों का प्रोडक्शन किया जाएगा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के द्वारा। तो इस प्रकार से लोकल लेवल पे सिविल सोसाइटी के लोग, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, अगर डेवलपमेंट एजेंसीज मिलकर काम करेंगे तो स्पेसिफिक जगह पे hunger और Malnutrition की समस्या को ठीक से निपटा जा सकेगा। नेक्स्ट सिक्स्थ रिकमेंडेशन है मल्टी डायमेंशनल इशू। ये वैसे हम डिस्कस कर चुके हैं। देखो hunger और Malnutrition जो है वो काफी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, सरकार को कई सारे फ्रंट्स पे एक साथ काम करना होगा। हेल्थ पे सरकार का जो बजट है वो इंक्रीज होना चाहिए ताकि डिजीज का बर्डन कम हो, इन्फेक्शंस कम से कम हो, हाइजीन और सैनिटेशन पे भी सरकार को फोकस करना होगा। सातवीं रिकमेंडेशन है स्टेपल फूड फोर्टिफिकेशन। देखो edible oil, wheat, rice, dairy products, इन सब का अगर फोर्टिफिकेशन होता है, फोर्टिफिकेशन का मतलब होता है कि फूड में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को एक्सटर्नल रूप से ऐड किया जाए। कई बार तो ये हेल्थ इश्यूज को एड्रेस करने के लिए किया जाता है फूड फोर्टिफिकेशन, और काफी बार ये कॉमर्शियल पर्पजेज के साथ भी किया जाता है। फॉर एग्जांपल कुछ कंपनीज दावा करती हैं कि हमारी मैगी में ये न्यूट्रिएंट्स हैं, हमारी ये चीज़ में आपको ये चीज़ें मिलेंगी, लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं हेल्थ इश्यूज को एड्रेस करने के लिए। Edible oil, wheat, rice, dairy products, इनमें अगर जरूरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ऐड किए जाते हैं और बाद में उसी फूड को कंज्यूम किया जाता है उन लोगों के द्वारा जो अभी hunger और Malnutrition से पीड़ित हैं, तो इन समस्याओं को ठीक से एड्रेस किया जा सकेगा। काफी तरह की रिसर्च बताती हैं कि फूड फोर्टिफिकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है hunger और Malnutrition को एड्रेस करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल आयोडाइज्ड साल्ट का इस्तेमाल किया गया था और आयोडाइज्ड साल्ट यानी वो साल्ट जिसमें आयोडीन की मात्रा ज्यादा होती है, इस आयोडाइज्ड साल्ट से लोगों में आयोडीन की डेफिशिएंसी को कम किया जा सका है। और सबसे लास्ट में आठवीं रिकमेंडेशन है मल्टीपल कैंपेन्स। सरकार को कैंपेन भी चलाने होंगे ताकि जहां पे कल्चरल प्रैक्टिसेस ऐसी हैं जिनकी वजह से Malnutrition और hunger की समस्या है, उनको पता लग सके किस प्रकार से उनकी कल्चरल प्रैक्टिस उनमें Malnutrition और hunger की समस्या पैदा कर रही है। जनता को यह भी पता लगना चाहिए कि चाइल्ड मैरिज क्यों गलत है, जनता को यह भी पता लगना चाहिए कि ब्रेस्ट फीडिंग यानी स्तनपान क्यों बहुत ज़्यादा जरूरी है। जनता को यह भी पता लगा, लगना चाहिए कि उनकी डाइट में डाइवर्सिटी क्यों बहुत ज़्यादा जरूरी है, खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धोना क्यों जरूरी है, डीवॉर्मिंग क्यों जरूरी है, साफ पानी पीना क्यों जरूरी है, हाइजीन और सैनिटेशन क्यों जरूरी है।
अगर देखो इन सब चीजों के बारे में ज्यादा से ज्यादा जागरूकता अगर फैलाई जाती है तो हंगर और Malnutrition की समस्या को एड्रेस करने में ये चीजें बहुत ज्यादा सहायक सिद्ध होंगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया हंगर और Malnutrition के बारे में। देखो थोड़ा टाइम तो ज्यादा लग गया, लेकिन इशू हमारा बहुत अच्छे से कवर हो गया है। अब किसी प्रकार का क्वेश्चन आता है हंगर और Malnutrition से संबंधित, आप उस क्वेश्चन का आंसर बहुत अच्छे से दे सकते हो। क्वेश्चन देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करना है। India suffers from huge malnourishment and hunger problem and lot of factors are responsible for this. India देखो बहुत बड़ी Malnourishment और हंगर की प्रॉब्लम से जूझ रहा है और बहुत सारे फैक्टर्स इन प्रॉब्लम्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। Discuss the initiatives taken by government to address the issue and suggest some additional measures to address malnutrition and hunger problems. इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.